दोपहर का समय था, धूप बहुत तेज थी। Unicorn को बहुत प्यास लगने लगती है और वो पानी की तलाश में निकल जाता है। बहुत तलाश करने पर भी उसे पानी नहीं मिलता और प्यास से व्याकुल होकर गिर जाता है। उसे गिरते हुए एक बंदर देख लेता है। बंदर तुरंत उसके पास जाता है और उससे पूछता है कि क्या हुआ। Unicorn उसे बताता है कि उसे बहुत प्यास लगी है और प्यास के कारण उससे उठा भी नहीं जा रहा। तब बंदर तेजी से दौड़ते हुए नदी पर जाता है और पानी भर लाता है और बंदर Unicorn को पानी पिला देता है। पानी को पीकर Unicorn की जान में जान आती है और वो बंदर को अपनी पीठ पर बैठाकर दौड़ पड़ता है और पहुंचता है एक बहुत सुंदर बाग में जहां तरह-तरह के फल लगे हुए थे। फलों को देखकर बंदर बहुत खुश होता है और कभी इस पेड़ पर और कभी उस पेड़ पर बैठकर मीठे फल खाता है। दोस्तों, यदि आप किसी के लिए अच्छा करते हो तो आपको भी उसका फल अच्छा ही मिलता है।